और हर्दा से खबर सामने आ रही है जहाँ गाओ में लोगों ने बहिशकार किया है चुनाब का जहाँ एक और मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए तमाम प्रयाव किये जा रहे हैं तो दूसरी और इस तरीके की तस्वीरे सामने आ रही है जहाँ हर्दा के गाओ नांदवा में ग्रामीनों ने लोग सबचनाब का बहिशकार किया है अंदर बिरच की समस्या को लेकर ग्रामीनों ने चुनाब का बहिशकार कर दिया है तो इस समस्या से लगतार लंबे दौर से जूज रहे थे लोग परिशान हो रहे थे और इसी को देखते हुए उन्होंने अब चुनाब वहिश्कार करने का अफ्तास्ला लिया है हर्दा के गाओ नांदवा की ये तक्षीर हैं ग्रामीनों ने लोग सब चुनाब का बहिश्कार किया है और नाराज की जाहिर कर रहे हैं नाराज की जता रहे हैं नाराज हैं और इसी को लेकर उन्होंने मतदान करने से मना कर दिया है हर्दा के गाओ नानदवा की ये तक्थीर है उगरान की ये समझ्चा है कि हमें इलेश में बुरी तरह से काड़ पिया गया नहीं तो हमारे यहां कोई भी साइन बोर्ड है आने वाले जो भी मुसाचे रात है वो यह तो टेमा गाओं सीधे निकल जाते है उनको रात में आने की ये इस्तिती है कि कोई भी आदमी यहां रात में पहुची नहीं सकता हर्दा बेतुल संसदिये छेतर के जो टिमर्दी बिधान साबा का ग्राम बंचायत नानदवा में ग्रामिनों ने जो है मतदान का भाहिसकार किया है यहां पर बूत पूरी तरह से खाली पड़ा है मतदाता मतदान करने के लिए नहीं पहुच रहे है ग्रामिनों की यहां पर NHI जो अभी नेशनल हाईवे का निर्मान हुआ है उस हाईवे निर्मान में ग्रामिनों को रास्ता नहीं दिया गया है जिसके चलते ग्रामिन यहां नाराज है और तुनाव का भहिसकार किया है यहां पर कुल 561 मतदाता है जिन में से अभी तक मातर 40 लोगों ने ही अपना मतदान किया है हर्दा से न्यूज स्टेट के लिए अखिलेश मालवी की रिपूर्ट